Hello friends, welcome to my channel Benazir's kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बहुत ही मज़ेदार एंड टेस्टी रेसिपी बनाने वाले हैं, जो कि egg Korma reciepe. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Egg Korma बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन ले लिया है। पैन थोड़ा गर्म होने के लिए छोड़ देंगे, फिर उसमें हम फोर टेबलस्पून Oil डाल देंगे। Oil को हम थोड़ा गर्म कर लेंगे अच्छे से। देखिए Oil हमारा जो है वो गर्म हो गया है। फिर हम उसमें ये आधा कटे हुए प्याज डाल देंगे। देखिए प्याज को हम आ, थोड़ा स्लाइटली चॉप किया है और प्याज को हम ब्राउन कर लेंगे अच्छी तरह से। और गैस का फ्लेम हम यहाँ लो टू मीडियम रखेंगे। अगर ज़्यादा हाई फ्लेम करेंगे तो हमारा जो प्याज है वो जल जाएगा। देखिए हमारा जो प्याज है वो ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट पे निकाल लेंगे। अच्छी तरह से हम Oil से प्याज को अलग करके निकाल लेंगे। फिर हम ये सात बॉयल हुए अंडे ले लिया है और इसका हम स्लाइड करके इसका थोड़ा सा इसे कट कर लेंगे, क्योंकि जब हम इसे फ्राई करेंगे, अगर काट नहीं करेंगे तो ये जब Oil में हम डालेंगे तो ये फट जाएगा, इसलिए हमें कट करना है। फिर हम इसमें आधा टीस्पून नमक डाल देंगे और आधा टीस्पून हमने हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधा टीस्पून हमने लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे और फिर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए मिक्स कर लेने के बाद हम ये जो एग है इसे फ्राई कर लेंगे। एग को हम Oil में छोड़ देंगे। देखिए गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, ज़्यादा हाई नहीं करना है। सारे एग को हमने Oil में छोड़ दिया है और मीडियम फ्लेम पे हम फ्राई कर लेंगे। देखिए दूसरी साइड को हम पलट दिया है एग का, एग लगभग हमारा फ्राई हो चुका है। फिर हम इसे एक बाउल पे निकाल लेंगे। एग को, सारे एग को हम बाउल पे निकाल लेंगे और फिर उसी पैन में हम ये वन टेबलस्पून हमने घी डाल दिया है, क्योंकि हम जब कोरमा बनाते हैं तो घी मस्ट है। घी देने से खुशबू भी बहुत बढ़िया आता है और टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। फिर हम एक तेज़पत्ता ऐड कर लेंगे, दो इलायची ऐड कर लेंगे, दालचीनी ऐड कर लेंगे और चार लौंग ऐड कर लेंगे।
और फिर उसे अच्छी तरह से भून लेंगे। देखिए, थोड़ा भून लेंगे ताकि खुशबू जो है वो बढ़िया आए। फिर हम उसमें 1 cup ये पेस्ट किए हुए onion डाल देंगे। onion paste हमने कर लिया है दो मीडियम साइज़ का। फिर हम उसे Oil में डाल देंगे और अच्छी तरह से भून लेंगे। पाँच मिनट के लिए भूनेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम पे हमें मीडियम ही रखना है। देखिए, अच्छी तरह से भून लिया है हमने। फिर हम उसमें 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और उसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे onion के साथ। इसी तरह से हमें धीरे धीरे मिक्स करना है और फिर स्वाद अनुसार हमें नमक डालना है। और हम यहाँ पे 2 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। देखिए, और 1 टीस्पून हमने Jeera powder भी ऐड किया है। और फिर मसाला को हम अच्छी तरह से भूनेंगे पाँच से सात मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम पे हम भून लेंगे। देखिए धीरे धीरे करके भूनेंगे जब तक मसाला का जो खुशबू है ना जाए। फिर हम वहाँ पे हाफ टी स्पून हमने चीनी ऐड किया है। चीनी को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे क्योंकि चीनी ऐड करने से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। और फिर हम यहाँ पे दूध ले लिया है। देखिए 1 cup हमने यहाँ पे दूध मिक्स कर दिया है। अगर हमने नारियल का दूध ले लिया है, अगर नारियल का दूध आपको नहीं मिलता तो आप ऐसे भी पैकेट दूध भी यूज़ कर सकते हैं। अगर दूध आप नहीं देते हैं दही भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन दूध और दही एक साथ ऐड मत कीजिए। देखिए अच्छी तरह से हम मिक्स कर दिया है और यहाँ पे एक छोटा चम्मच हमने Garam masala powder ऐड किया है और अच्छी तरह से उसे भी हम मिक्स कर देंगे। इस टाइम पे हमें गैस का जो फ्लेम है वो हाई रखना है। देखिए अच्छी तरह से हमें मिक्स कर दिया है और फिर हमारा जो एग है हम ये ग्रेवी में एक सारे डाल देंगे। देखिए धीरे धीरे करके हमारा जो एग है हम इसमें डाल देंगे। Egg Korma जो है ये बहुत ही टेस्टी है और मज़ेदार रेसिपी है। आप किसी भी पार्टी में, ओकेशन में भी इसे बना सकते हैं और घर पे भी बनाकर खिला सकती है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। देखिए एग को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है।
10 मिनट के बाद देखिए हमारा जो ग्रेवी है वो ठीक हो चुका है। अब हम इसे
हरी मिर्च ऐड कर लेंगे इसमें। हम चार हरी मिर्च इसमें ऐड कर दिया है, देखिए। और उसे भी थोड़ा हम मिक्स कर लेंगे। और हमने जो यहाँ पे ऑनियन ब्राउन किया था, वो ऊपर से हम डाल देंगे। देखिए, इस तरह से डाल देंगे। फिर हम इसे सर्व कर लेंगे। देखिए, हमारा जो egg korma है, वो बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी है और दिखने में भी बहुत बढ़िया लग रहा है। हमारा egg korma जो है, वो रेडी हो गया है।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना और पास में रखे बेल आइकन को भी दबा देना ताकि हर अपलोड के बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।